Hello everyone, welcome to Competitive Exam Academy. इस वीडियो में DFCCIL और Indian Railway के हिस्ट्री को कवर करेंगे। इससे पहले DFCCIL और Indian Railway के हिस्ट्री से संबंधित हमने वीडियो को अपलोड कर दिया है। अगर आप उन वीडियो को नहीं देखा है तो उन वीडियो का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। और हाँ, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड किया जाता है तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। और टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको पीडीएफ मिल जाए। ये DFCCIL और Indian Railway के हिस्ट्री से संबंधित जितने भी वीडियो मैं अपलोड करूंगा उनका पीडीएफ एक ही साथ कंबाइन करके आपको एग्ज़ाम के एक सप्ताह पहले मैं अपलोड कर दूंगा टेलीग्राम चैनल पे, आप उनको रिवाइज़ कर लेना। तब तक आप वीडियो को बार-बार देखना और रिवाइज़ करना। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहली ट्रेन है, पहला क्वेश्चन है, भारत की पहली जो डबल डेकर ट्रेन है कौन कहाँ से कहाँ तक चली थी? भारत की जो पहली डबल डेकर ट्रेन जो चली थी ये हावड़ा से धनबाद के बीच में चली थी और ये 1 अक्टूबर 2011 को चलाया गया था भारत की पहली डबल डेकर ट्रेन। जब ये ट्रेन लॉन्च किया गया था तो जो भारत जो देश है संयुक्त राज्य अमेरिका और इंग्लैंड के बाद डबल डेकर ट्रेन संचालित करने वाला तीसरा देश बन गया था। और ये जो ट्रेन है 5 घंटे की यात्रा करनी थी इस ट्रेन को और 259 किलोमीटर दूरी तय करना था। तो भारत की जो पहली डबल डेकर ट्रेन चलाई गई थी ये हावड़ा से धनबाद के लिए चलाई गई थी और यह जो है 1 अक्टूबर 2011 को शुरू किया गया था। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय रेलवे की पहली महिला लोको पायलट यानी कि ट्रेन ड्राइवर कौन है? तो सुरेखा जो यादव हैं ये पहली महिला लोको पायलट बनी थी भारतीय रेलवे में। तो आंसर होगा आपका सुरेखा यादव। अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली स्वदेशी रूप से डिज़ाइन की गई लोकोमोटिव रहित यानी कि इंजन रहित ट्रेन को किस नाम से जाना जाता है? लोकोमोटिव रहित मतलब ये डीजल से नहीं चलता था, ठीक ना। अब ये जो ट्रेन जो चलाई जाएगी ये इलेक्ट्रिसिटी से चलाई जाएगी। तो भारत की स्वदेशी रूप से डिज़ाइन की गई लोकोमोटिव रहित जो ट्रेन है ये ट्रेन 18 है और ट्रेन 18 का नाम ही वंदे भारत एक्सप्रेस है। जो वंदे भारत एक्सप्रेस है यानी कि ट्रेन 18 है ये semi high speed intercity electrical multiple unit train है और इसे मेक इन इंडिया के तहत बनाया गया है और इसे इंटीग्रल कोच फैक्ट्री जो कि चेन्नई में है इसके द्वारा इसको डिज़ाइन किया गया है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि जो ट्रेन 18 है उसका दूसरा नाम क्या है, वंदे भारत एक्सप्रेस है, या आपसे ऐसे भी पूछा जा सकता है कि वंदे भारत एक्सप्रेस का दूसरा नाम क्या है, तो वंदे भारत एक्सप्रेस का दूसरा नाम है ट्रेन 18।
ठीक, और इसे किसने बनाया है? तो इसे इंटीग्रल कोच फैक्ट्री ने बनाया है। आपसे इंटीग्रल कोच फैक्ट्री कहाँ पे है ये पूछा जा सकता है। तो इंटीग्रल कोच फैक्ट्री जो है ये चेन्नई में है। और मॉडर्न कोच फैक्ट्री कहाँ है? मॉडर्न कोच फैक्ट्री ये रायबरेली उत्तर प्रदेश में है। अगला क्वेश्चन है, कौन सी रेलवे लाइन अरब सागर के समांतर चलती है? तो जो कोंकण रेलवे है ये अरब सागर के समांतर चलती है। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण भारत की पहली यात्री ट्रेन कहाँ से चली थी? यानी कि दक्षिण भारत की जो फर्स्ट पैसेंजर ट्रेन है ये कहाँ से कहाँ तक चलाई गई थी? तो ये जो ट्रेन चलाई गई थी ये रोयापुरम से ब्यासरपदी, ब्यासरपदी कहाँ है? मद्रास में है। तो रोयापुरम से ब्यासरपदी मद्रास से वालजहाँ तक ये चलाई गई थी। और कब चलाई गई थी? 1 जुलाई 1856 को। और कितने किलोमीटर की दूरी इसने तय की थी? तो 97 किलोमीटर की दूरी इसने तय किया था। और अगर आपसे माइल्स में पूछे तो 60 माइल्स की दूरी इसने तय की थी। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला ट्रामवे घोड़े से चलने वाला जो ट्रामवे है ये कब खोला गया था? तो ये 24 फरवरी 1873 को भारत का पहला ट्रामवे घोड़े से चलने वाला जो ये जो गाड़ी है ये खोली गई थी। और किनके बीच में ये जो ट्रेन चली थी सियालदा और आर्मेनियन घाट स्ट्रीट के बीच में चली थी। और जो कितने किलोमीटर की दूरी इसने तय किया था? तो 3.8 किलोमीटर की दूरी इसने तय किया था, यानी कि 2.4 माइल्स की दूरी इसने कवर किया था। अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रिक लाइटिंग के मानस फिक्चर्स के रूप में पेश करने वाला पहला रेलवे कौन सा है? यानी कि first railway to introduce electric lightning as a standard fixtures. तो ये जोधपुर रेलवे है और इन्हें 1902 में जो है इलेक्ट्रिक लाइटिंग को मानक फिक्चर्स के रूप में पेश किया गया था। अगला क्वेश्चन है, प्रथम इलेक्ट्रिक सिग्नल लाइटिंग किसके बीच शुरू की गई थी? यानी कि जो फर्स्ट इलेक्ट्रिक सिग्नल लाइटिंग जो इंट्रोड्यूस किया गया था दादर और करी के बीच में किया गया था। और कहाँ पे? बॉम्बे में। कब किया गया था? 1920 में किया गया था। अगला क्वेश्चन है, भारत में पहली इलेक्ट्रिक पैसेंजर ट्रेन किसके बीच चली थी? भारत में जो पहली इलेक्ट्रिक पैसेंजर ट्रेन चली थी ये विक्टोरिया टर्मिनस और कुर्ला के बीच में चली थी। अब कब चलाया गया था? 3 फरवरी 1925 को ये ट्रेन चलाया गया था और ये 1500 जो बोल्ट है इस पे चलाया गया था। 1500 बोल्ट ये कौन से करंट यूज किया गया था? डीसी यानी डायरेक्ट करंट यूज किया गया था, न कि अल्टरनेटिव करंट।
भारत का पहला स्वचालित रंग प्रकाश सिग्नल किसके बीच चालू हुआ? यानी कि इंडिया का जो first automatic colour light signal है ये किन के बीच में चालू हुआ? तो ये चालू हुआ ये बॉम्बे वीटी से बायोकुला के बीच में ये चालू हुआ था। अगला क्वेश्चन है, सभी श्रेणियों के डिब्बे में सभी यात्रियों के लिए पंखे और लाइटें चालू रहना कब अनिवार्य किया गया? तो ये जो अनिवार्य किया गया था 1951 में अनिवार्य किया गया था। तो आंसर होगा 1951। अगला क्वेश्चन है, पहली पूर्ण वातानुकूलित ट्रेन किसके बीच चलाई गई थी? यानी कि first fully air conditioned train जो चलाया गया था किन दो स्टेशनों के बीच में चलाया गया था? तो ये हावड़ा और दिल्ली के बीच में चलाया गया था 1956 में। वह पहला रेलवे ट्रैक खंड कौन सा है जिसे 25 केवी एसी ट्रैक्शन के साथ विद्युतीकृत किया गया था? तो ये जो है जो रेलवे खंड है राज खरसवान टू डंगोसपोसी है, इनके बीच में 25 किलो वोल्ट एसी ट्रैक्शन से विद्युतीकृत किया गया था। अब कब किया गया था? 1960 में। अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली मेट्रो ट्रेन कौन सी है? भारत की पहली मेट्रो ट्रेन जो है ये कोलकाता मेट्रो है। और कोलकाता मेट्रो को कब शुरू किया गया था? 1984 में शुरू किया गया था। उस समय जो प्रधानमंत्री कौन थे भारत के? तो इंदिरा गांधी जो थी ये प्रधानमंत्री थी जिस समय भारत में कोलकाता मेट्रो शुरू किया गया था। भारत की पहली मेट्रो ट्रेन कहाँ से कहाँ चली थी? तो भारत की जो पहली मेट्रो जो ट्रेन चली थी ये एस्प्लेनेड से भवानीपुर के बीच चली थी और 24 अक्टूबर 1984 को ये ट्रेन चलाई गई थी। और पहली मेट्रो ट्रेन कौन सी थी? कोलकाता मेट्रो। यानी कि जो भारत की पहली metro train Kolkata metro train जो थी ये कहाँ से कहाँ तक चली थी? एस्प्लेनेड से भवानीपुर चली थी। कब चली थी? 24 अक्टूबर 1984 को चली थी। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटरीकृत टिकटिंग और आरक्षण कब और कहाँ शुरू किया गया था? यानी कि when was the computerised ticketing and reservation introduce and where? तो ये चलाया गया था न्यू दिल्ली में 1986 में ये शुरू किया गया था। यानी कि आपका जो रिजर्वेशन होता था कंप्यूटर बेस्ड होना शुरू हो गया 1986 में, और कहाँ से शुरू हुआ? न्यू दिल्ली से शुरू हुआ। अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली सबसे ट्रेन सबसे तेज़ ट्रेन कौन सी है? भारत की पहली सबसे तेज़ ट्रेन है शताब्दी एक्सप्रेस। शताब्दी एक्सप्रेस कहाँ से कहाँ तक चलाई गई थी? न्यू दिल्ली से झांसी के बीच में और 1988 के बीच में ये चलाई गई थी।
अगला क्वेश्चन है, पहली सेल्फ प्रिंटिंग टिकट मशीन कब शुरू की गई थी? When was first self printing ticket machine जो शुरू की गई थी 1990 में शुरू किया गया था और ये नई दिल्ली में शुरू किया गया था। अगला क्वेश्चन है, वातानुकूलित त्रिस्तरीय कोच और स्लीपर क्लास की शुरुआत कब की गई थी? तो air condition three tier coach और स्लीपर क्लास जो इंट्रोड्यूस किया गया था 1993 में इंट्रोड्यूस किया गया था। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे ने ऑनलाइन ट्रेन आरक्षण और टिकटिंग कब शुरू की? ये 3 अगस्त 2002 को Indian Railway ने ऑनलाइन ट्रेन जो रिजर्वेशन है और टिकटिंग की प्रक्रिया शुरू की। टिकटिंग की तत्काल प्रणाली यानी जो तत्काल जो सिस्टम है रिजर्वेशन करने का, ये कब शुरू किया गया था? तो 1997 में ये शुरू किया गया था तत्काल टिकट बुकिंग का। अगला क्वेश्चन है, 180 किलोमीटर की अधिकतम गति वाली भारत की सबसे ट्रेन कौन सी है? तो 180 किलोमीटर प्रति घंटा की अधिकतम गति करने वाली भारत की जो सबसे तेज़ ट्रेन है ये वंदे भारत एक्सप्रेस है। वंदे भारत एक्सप्रेस को ट्रेन 18 के नाम से भी जाना जाता है और इसका निर्माण इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई में किया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे ने पूरे रेल नेटवर्क का विद्युतीकरण कब तक किया जाएगा? यानी कि भारतीय रेलवे ने पूरे रेल नेटवर्क को इलेक्ट्रीफाइड करने का निर्णय कब तक लिया है, मतलब कब तक ये कंप्लीट हो जाएगा? इसका लक्ष्य है दिसंबर 2023, यानी कि इसी साल ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा। इलेक्ट्रिसिटी पूरा रेलवे जो है भारत में इलेक्ट्रीफाइड हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पहला रेल बजट कब पेश किया गया था? तो जो पहला रेल बजट जो पेश किया गया था ये ब्रिटिश राज में पेश किया गया था और 1925 में ये पेश किया गया था। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत का पहला रेल बजट कब प्रस्तुत किया गया था? स्वतंत्र भारत का जो पहला जो रेल बजट है 20 नवंबर को 1947 को पेश किया गया था और जॉन मथाई के द्वारा ये पेश किया गया था। अगला क्वेश्चन है, रेल बजट को आम बजट से कब अलग किया गया? रेल बजट को आम बजट से अलग किया गया था 1924 में। और किस कमेटी की सिफारिश पर? तो एकवर्थ कमेटी की सिफारिश पर 1924 में रेल बजट को आम बजट से अलग कर दिया गया था। लेकिन ये जो समिति का गठन कब किया गया था? तो एकवर्थ समिति का जो गठन किया गया था 1920 में किया गया था और एकवर्थ समिति की सिफारिश पे ही 1924 में रेल बजट को आम बजट से अलग कर दिया गया।
अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय बजट और रेल बजट का विलय कब किया गया? केंद्रीय बजट का मतलब जो है आम बजट की बात किया जा रहा है यहाँ पे। तो केंद्रीय बजट और रेल बजट विलय किया गया था 2016 में, ठीक। और किस समिति के सिफारिश पर? विवेक देवराय समिति के सिफारिश पे केंद्रीय बजट और रेल बजट को आप का विलय कर दिया गया। और भारत सरकार ने 21 सितंबर 2016 को आम बजट को रेल बजट के में विलय करने की मंजूरी दी थी। और जो पहला जो ये संयुक्त बजट जो पेश किया गया था 1 फरवरी 2017 को पेश किया गया था। तो केंद्रीय बजट और रेल बजट का विलय किया गया था 2016 में विवेक देवराय समिति में, और 1 फरवरी 2017 को पहला संयुक्त बजट संसद में पेश किया गया था। अगला क्वेश्चन है, भारत के सबसे लंबे समय तक सेवारत रेल मंत्री कौन है? तो जगजीवन राम जो है ये भारत के सबसे लंबे समय तक रेल मंत्री रहे और ये 7 बार इन्होंने रेल बजट को पेश किया है। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष भारतीय रेलवे को 20 दिनों की हड़ताल का सामना करना पड़ा जिससे देश की अर्थव्यवस्था को नुकसान हुआ? तो 1974 में भारतीय रेलवे को 20 दिनों की हड़ताल का सामना करना पड़ा था और इससे देश की अर्थव्यवस्था को बहुत ही नुकसान हुआ था। अगला क्वेश्चन है, भारत की सबसे लंबी रेलवे सुरंग कौन सी है? भारत की सबसे लंबी रेलवे सुरंग जो है पीर पंजाल रेलवे टनल है और ये कहाँ पे स्थित है? ये जम्मू कश्मीर में स्थित है। तो पीर पंजाल रेलवे टनल की जो लंबाई कितनी है? ये है 11.215 किलोमीटर। तो आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि जो भारत की सबसे लंबी रेलवे सुरंग है इसकी लंबाई कितनी है? तो इसकी लंबाई है 11.215 किलोमीटर और ये कहाँ पे स्थित है? ये जम्मू कश्मीर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली महिला ट्रेन ड्राइवर यानी कि लोको पायलट कौन है? तो सुरेखा जो यादव है ये भारत की पहली महिला ट्रेन ड्राइवर है और ये 1988 में ये भारत की पहली महिला ट्रेन ड्राइवर बनी थी। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो लॉर्ड डलहौजी को भारतीय रेलवे के जनक के रूप में जाना जाता है। और लॉर्ड डलहौजी ने जो ट्रेन चलाई थी, चलवाई थी 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन में इन्होंने ट्रेन चलवाई थी। बम्बई के बोरीबंदर स्टेशन से ठाणे के बीच में टोटल 34 किलोमीटर की दूरी ये ट्रेन यात्रा की थी। 34 किलोमीटर मतलब 21 माइल्स की दूरी ये ट्रेन दूरी तय की थी। और इस ट्रेन का नाम क्या था? इस ट्रेन का नाम था साहिब सिंध और सुल्तान। साहिब सिंध और सुल्तान।
अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में कोई रेलवे स्टेशन नहीं है? तो भारत का सिक्किम एकमात्र जो राज्य है यहाँ पे कोई भी रेलवे स्टेशन नहीं है। सिक्किम के निकटतम जो रेलवे स्टेशन है, एक तो है सिलीगुड़ी और दूसरा है न्यू जलपाईगुड़ी। न्यू जलपाईगुड़ी जो है ये पश्चिम बंगाल में है, ठीक, और सिलीगुड़ी भी पश्चिम बंगाल में है। तो ये जो है सिक्किम के सबसे निकटतम रेलवे स्टेशन है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे के इतिहास में सबसे पुरानी चलने वाली ट्रेन कौन सी है? भारतीय रेलवे के इतिहास में सबसे पुरानी चलने वाली जो ट्रेन है कालका मेल है। कालका मेल की जो शुरुआत किया गया था अट्ठारह में किया गया था। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे बड़ा उपनगरीय रेलवे नेटवर्क यानी कि सब अर्बन रेलवे नेटवर्क और सबसे बड़ा कौन सा है? तो भारत में सबसे बड़ा उपनगरीय रेलवे नेटवर्क यानी कि largest sub urban railway network जो है ये Kolkata sub urban railway network है। तो ये थे DFCCIL और Indian Railway के हिस्ट्री से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो ज़रूर वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching Competitive Exam Academy.